नमस्कार साथियों, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल TEJPAL JADIBUTI GYAN में। आज साथियों मैं आपका परिचय कराने जा रहा हूँ एक बहुत ही गुणकारी औषधि जो कि बहुत ताकतवर होती है, इसका नाम है अश्वगंधा। अश्वगंधा इसलिए कहा जाता है कि इसकी जो जड़ होती है, इसकी जड़ और इसको जड़ को मसलने के बाद में एक घोड़े के पास आप खड़े हो जाएं तो उसकी जो स्मेल आती है वैसी ही सेम उसी की तरह इसकी भी स्मेल या गंध जो आती है, इसी वजह से इसको अश्वगंधा कहा जाता है। ये साथियों जिसके अंदर कैल्शियम की कमी रहती है या जिनको stamina डाउन रहता है, थोड़ा सा काम करते हैं थक जाते हैं, या जो बहुत ज़्यादा श्वास के मरीज़ हैं, या जिनको कैल्शियम की कमी रहती है, या जिनको सेक्सुअल डिसऑर्डर रहते हैं, नींद की समस्या रहती है, या बहुत ज़्यादा लंबी बीमारी से ग्रसित रहते हैं, उन सब के लिए इसका सेवन करने से बहुत जल्दी ठीक होते हैं, रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ाता है, इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रांग करता है। साथियों मैं आपको इसकी पूरी जानकारी देता हूँ, वीडियो को पूरा देखें।
ये जो देख रहे हैं ये अश्वगंधा की खेती की जाती है और ये बहुत ही उपयोगी औषधि होती है। इसकी जड़ों का, इसके पत्तों का और इसके फलों का सेवन औषधीय रूप में किया जाता है और इसकी जो खेती के लिए ये बहुत ही उत्तम औषधि होती है। ये आप जो देख रहे हैं ये अश्वगंधा
त्वचा रोग वाले समस्या में दें तो इसके पत्तों का कल्क बनाकर यानी कि उसको पीस लें और उसका लेप लगाकर जितने भी जो त्वचा रोग होंगे उनमें ये बहुत कामयाब औषधि का काम करती है। मधुमेह जिनके लिए हो या शुगर की समस्या जिनके लिए हो और उनके जो घाव हो जाता है वो जल्दी ठीक नहीं होता है, तो ऐसे रोगों के लिए, ऐसे त्वचा रोगों के लिए इस अश्वगंधा के पत्तों का कल्क या उसकी चटनी बनाकर उस पर लगा दी जाए तो सूजन भी ठीक होती है और जो जख्म होता है वो बहुत जल्दी ठीक होता है। ये बहुत ही लाभप्रद औषधि है। जिनके लिए दौर्बल्य या कमजोरी रहती है उनको दो से चार ग्राम अश्वगंधा के चूर्ण को लगातार सुबह शाम सेवन करते रहने से पूरी तरह से लाभ मिलता है। ये आप जो देख रहे हैं ये अश्वगंधा का कैप्सूल है और अश्वगंधा का ये पाउडर है। आप चाहें तो किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, मैंने ये सिर्फ इसको दिखाने के लिए ही दिखाया है। यदि बुखार की समस्या जिनको रहती हो और बुखार ठीक ना हो रहा हो तब इसका दो ग्राम चूर्ण लें और इस दो ग्राम अश्वगंधा के चूर्ण में एक ग्राम गिलोय का सत्व मिलाकर दोनों को मिला लें और रोज़ाना सुबह शाम गुनगुने पानी के साथ सेवन करने से जो पुराना बुखार होता है, जिसको मियादी बुखार कहते हैं, वो पूरी तरह से ठीक होता है। ढाई सौ एम जी गिलोय सत्व को दो ग्राम ashwagandha churna के साथ शहद में मिलाकर सेवन करा देने से बुखार में
या किसी तरह की कोई भी परेशानी हो, सब में ये बहुत लाभप्रद होता है। शरीर के अंदर किसी भी तरह की कोई भी समस्या हो जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा कमजोरी रहती हो, तब अश्वगंधा का चूर्ण और चिरायता का चूर्ण ले आएँ पंसारी के यहाँ से, दोनों को बराबर ला के मिला करके और इस दोनों मिले हुए चूर्ण को दो से चार ग्राम की मात्रा में थोड़ा सा सुबह शाम दूध के साथ
सेवन करने से बहुत लाभ मिलता है।
क्षय रोग में दो ग्राम अश्वगंधा चूर्ण लें और साथ ही उसको बीस मिलीलीटर अश्वगंधा के ही काढ़े में मिलाकर इसका सेवन कराने से क्षय रोग यानी जिसको ट्यूबरक्लोसिस या टीबी कहा जाता है या तपेदिक, उसमें बहुत लाभप्रद होती है।
जिन महिलाओं के लिए प्रदर रोग होता है, लिकोरिया जिसको बोलते हैं, वो सफ़ेद पानी की समस्या रहती है, उसमें अश्वगंधा के दो से चार ग्राम चूर्ण को गाय के दूध के साथ सुबह शाम सेवन कराने से बहुत लाभ मिलता है। और साथ ही जिन लोगों को गठिया की समस्या रहती है, उनको अश्वगंधा के पंचांग को ले आएँ और कूट कर इसको दो से चार ग्राम सेवन करने से गठिया में अत्यंत लाभ मिलता है। अथवा इसके तीस ग्राम पत्तों को ले आएँ और ढाई सौ एम एल पानी में उबाल कर जब आधा रह जाए तो छान कर पीने से, सिर्फ एक हफ्ता पीने से गठिया बिल्कुल ठीक हो जाता है। अगर पत्ते ताज़ा ना मिले तो दो ग्राम अश्वगंधा के चूर्ण को लो और सुबह शाम गर्म दूध के साथ सेवन करने से सिर के बाल जिन लोगों के समय से पहले सफ़ेद हो जाते हों, उनके लिए दो से चार ग्राम अश्वगंधा आदि चूर्ण का सेवन करने से ये सफ़ेद बालों का होना बिल्कुल रुक जाता है। दो ग्राम अश्वगंधा के चूर्ण में आधा ग्राम मिश्री मिलाकर गुनगुने दूध के साथ सेवन कराने से वीर्य दोष ठीक होता है और शीघ्र पतन जैसी समस्या बिल्कुल ठीक होती है। और साथ ही इसको अगर किसी व्यक्ति के लिए जिसको इंद्रिय शिथिलता यानी कि इंद्रिय शिथिलता की समस्या हो तो उनको अश्वगंधा का चूर्ण और खांड दोनों को बराबर मात्रा में लेकर गाय के ताज़ा दूध से सेवन करने से, खाना खाने से तीन घंटा पहले सेवन करें और पूरी तरह से ठीक होता है।
अश्वगंधा के गुणधर्म की बात करें तो अश्वगंधा कफ और वात शामक होता है, ये बाजीकरण होता है और शुक्र कारक, शुक्र बढ़ाने वाला, पुष्टि कारक, ये पौष्टिकता देने वाला और शरीर को कांति युक्त बढ़ाने वाला, दीपन पाचन करने वाला और धातुवर्धक, धातु की क्षीणता को ठीक करने वाला और इसके फल और बीज मूत्रल एवं निद्रा कारक होते हैं, पेशाब को लाते हैं और नींद जिनको नहीं आती उसको ठीक करते हैं। और इसके पत्ते कटु कड़वे होते हैं और ज्वर हारक होते हैं, कृमिनाशक होते हैं। और अश्वगंधा की जो मूल है, इसकी जड़ है, वो रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में काम करती है, तनाव रोधी होती है और अनिद्रा को ठीक करती है, अजीर्ण को ठीक करती है, मानसिक विकार जो होते हैं उनको ठीक करती है, दौर्बल्य कमजोरी को ठीक करती है, संधिशूल जोड़ दर्द में काम करती है, फुफ्फुस शोथ ठीक करती है, फुफ्फुस शोथ यानी कि निमोनिया, उन्मादनाशक जो लोग पागलपन जैसी समस्या जिनको रहती है उनको ये ठीक करती है। और साथियों बहुत गुणकारी औषधि है। और अगर हम इसकी पहचान की बात करें तो इसके जो पत्ते होते हैं वो दूसरे रंग के होते हैं और जिन पर हल्के बारीक बारीक रोए से होते हैं और नीचे को विपरीत दिशा में ये झुके हुए होते हैं। और इसको जो है इसके जो फल होते हैं वो कच्चे होने पर हरे रंग के और पकने के बाद लाल रंग के मकोई की आकृति के होते हैं और इसके फूल हल्के हरे रंग के और हल्का पीला रंग लिए हुए होते हैं। और अश्वगंधा दो प्रकार का होता है, एक जंगली और एक जो है नागौरी जिसकी खेती होती है। ये इसकी लंबाई जो होती है वो एक से दो मीटर तक ऊंचे इसके पौधे होते हैं। ये बहुत उपयोगी औषधि है। इसका।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इस वीडियो को पूरा देखा और मुझे ज़रूर बताएं ये इसके गुण और क्या-क्या हो सकते हैं, या आप लोगों को कोई और जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन खाली है। और अगर ये वीडियो ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने साथियों में, दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इस औषधि के उपयोग से लाभ ले सकें। साथ ही साथ जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है साथियों, फिर मिलते हैं ऐसी एक नई औषधि के साथ। तब तक के लिए दीजिए अनुमति। नमस्कार।